उन सबों को समर्पित जो अपने अंदर का जोश दूसरों के साथ बांटकर उनके अंदर की ललक जगाते हैं और इस दुनिया को अधिक मेहरबान, अधिक खूबसूरत बना डालते हैं। ikigai, एक अपूर्व अनुभव, आनंद के स्टेशनों का सफर। दो साल से कुछ अधिक हुए जब हमने अपनी पहली किताब पूरी की थी। वो किताब बहुत सफल हुई थी, इतनी जितनी हम कभी सोच भी नहीं सकते थे। उस पुस्तक की यात्रा शुरू हुई थी टोक्यो के एक उद्यान में, जहां बातें करते हुए हमने जाना था कि हम दोनों जापान के ओकिनावा द्वीप के उत्तरी भाग के उस देहाती इलाके में जाना चाहते थे, जहां के एक गांव में सौ साल से अधिक आयु वाले इतने सारे लोग रहते हैं कि उस गांव का नाम ही शतायु लोगों का गांव पड़ गया है। हमने जाने का निश्चय किया और जल्द ही हम दोनों उस अद्भुत गांव में पहुंच गए। वहां हमें संसार के सबसे उम्रदराज लोगों से बातें कर पाने के मौके मिले और इस तरह हम उनके लंबे, समर्पित व कर्मठ जीवन के रहस्य उन्हीं के मुंह से जान सके। ikigai, दीर्घ और सुखी जीवन का जापानी रहस्य नामक हमारी वो किताब उन्हीं लोगों को देख समझ पाने का सुफल था। उस किताब के आधार में है उद्देश्यपूर्ण जीवन। हमेशा यौवन से ओतप्रोत रह सकने के लिए हमारे जीवन में एक उद्देश्य का होना निहायत जरूरी है। पाठकों द्वारा उस किताब के अद्भुत स्वागत ने हम सभी को चकित कर दिया था। स्पेन के सबसे प्रमुख ऑनलाइन पुस्तक भंडार में पहले ही दिन वो किताब बेस्ट सेलर घोषित हो गई थी। दो महीने बाद वो तीस देशों में बिकने लगी, यूएस, रूस, चीन और तो और जापान में भी। हमें सैकड़ों पाठकों के पत्र मिले जिन्होंने बहुत उत्साह से ikigai से प्रेरित होने की बात बताई, लेकिन साथ में वे ये भी पूछ रहे थे कि अपना ikigai मैं कैसे खोजूं। मैं जानता हूं मुझे क्या अच्छा लगता है, मेरी भीतरी लालसा क्या है, लेकिन अपनी जिम्मेदारियों के बोझ से मैं दबा रहता हूं और अपने ikigai के लिए समय नहीं निकाल पा रहा हूं। एक तरह से उनका प्रश्न था कि वे अपने सपने कैसे साकार करें। यही प्रश्न हम दोनों ने भी खुद से पूछ रखा था और इसीलिए हमने तय किया कि हमारी अगली किताब पूरी तरह से व्यावहारिक होगी और हमारे पाठकों के साथ-साथ हमारे अपने ikigai के भी सभी पहलुओं को उजागर करेगी। यही हमने अपना लक्ष्य बनाया था और आज दो साल बाद उसी लक्ष्यान्वेषण का फल इस किताब के रूप में आप सुन रहे हैं। इसे किताब नहीं बल्कि वो साधन मानिए, औजार मानिए जिसकी मदद से आप अपने अतीत को समझकर अपना भविष्य बदल सकेंगे, अपने अतीत को समझ सकेंगे और अपने वर्तमान को वैसे जी सकेंगे जैसे आप जीना चाहते हैं।
हम दोनों ने उस पहली किताब के पहले कभी एक साथ काम नहीं किया था। जापान ने हमें सहकर्मी बनाया और इस नए औजार को तराशने के लिए हम दोनों जापान की एक नई यात्रा पर निकले। इस यात्रा में हम वे सबक, वे उदाहरण खोज रहे थे जिनसे आपका ikigai आपके अपने जगत के केंद्र में आए और आपके जीवन के ध्येय को पूरा कर सकने वाला सशक्त आवेग बन सके। ikigai. ikigai एक जापानी शब्द है जिसका समुचित अनुवाद शायद नहीं हो सकता। ikigai जीवन का वो उद्देश्य है जिसके चलते आप उम्मीदों से भरे मन से सुबह-सुबह उम्मीदों से भरा मन लेकर अपने बिस्तर से उठते हैं। ये दो शब्दों को जोड़ने से बना है, इकी अर्थात जीवन या जीवित रहना और गाई मतलब जिसका कुछ मोल हो। तब ikigai का शब्दशः अनुवाद होगा वो जो जीवन को मोल दे। जापानी मानते हैं कि हम सबों के अंदर हमारा एक या एक से अधिक भी ikigai होता ही है, चाहे हम उन्हें जानें या ना जानें। शिनकानसेन प्रभाव। विश्व युद्ध के बाद की तबाही को पीछे छोड़कर जापान का सन 1960 से 1970 के बीच दुनिया में दूसरे नंबर की अर्थव्यवस्था बन पाना जापानी चमत्कार या मिरेकल कहा जाता है। हम जब इस चमत्कार को समझने की कोशिश कर रहे थे तब हमें ये दो शब्द मिले, शिनकानसेन प्रभाव। ये एक अभूतपूर्व धारणा है। इसका उपयोग अब तक बस इंजीनियरिंग और जापानी व्यावसायिक कंपनियों में होता आया है, लेकिन हमें पूरा विश्वास है कि इसके सिद्धांत हमें अपने वैयक्तिक लक्ष्यों को भी जल्द से जल्द पाने में सक्षम बना देंगे। इस किताब के पहले भाग में हमारा लक्ष्य है जापानी चमत्कार को प्रत्येक पाठक के निजी जीवन में लाना, ताकि हम सब अपने जीवन के हर क्षेत्र में असंभव को संभव कर सकें। लेकिन एक और बात है, जापानी चमत्कार चाहे हमें कितना भी आकर्षित करे, पर जीवन सब कुछ और अच्छा या और तेज कर देना मात्र नहीं है। अपने इस सफर में हमने ऐसे तरीके भी खोजे और विकसित किए हैं जिनसे हमारा अतीत हमारे वर्तमान को गति दे और हमारा वर्तमान उस पथ को प्रशस्त करे जो भविष्य में हमें वहां पहुंचाए जहां हम जाना चाहते हैं। पूरब के देशों में इसे बदलते समय को स्वीकारना कहते हैं, क्योंकि सिर्फ एक ही चीज ऐसी है जो कभी नहीं बदलती, बदलाव का लगातार आते रहना।
इस बात को ठीक से समझने की जरूरत है ताकि हम अपने जीवन के प्रवाह पर काबू रख सकें और समझ सकें कि बीते दिनों में हुए परिवर्तनों ने हमें कैसे प्रभावित किया है। ऐसा करने से भविष्य में मिलने वाले विकल्पों में से सही विकल्प चुन सकने के लिए हम तैयार रहेंगे। यदि हम खुश रहना चाहते हैं और अपने लक्ष्य की दिशा में आगे बढ़ते रहना चाहते हैं तो ये आवश्यक है कि हम समय के साथ आने वाले परिवर्तनों को स्वीकार करते रहें। हमारा ikigai भी किसी बदलाव से बहुत भिन्न नहीं है। ये बात ठीक है कि ikigai सदा हमारे साथ रहेगा, लेकिन ये ikigai स्वयं समय-समय पर बदल सकता है। ये इस पर निर्भर करता है कि हम अपने जीवन के किस चरण में हैं। जो बातें पंद्रह की उम्र में हमारे जीवन को मोल देती हैं, वे सत्तर की उम्र में नहीं देंगी। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जिंदगी के हर पड़ाव पर हम अपने ikigai के साथ एक लय रहें। ऐसा न रहने पर हमें लगेगा कि हम अपने रास्ते से भटक गए हैं और बाहरी ताकतों ने हमारे जीवन को हथिया लिया है। हमारा ikigai एक रेडियो फ्रीक्वेंसी के समान है। हम जितना अधिक इसके निकट रह सकेंगे, उतना ही अधिक हम अपने जीवन के अर्थ को समझ सकेंगे। जीवन में उतार चढ़ाव आते रहेंगे, ऐसा होना लाजमी है। असल में ये एक रास्ते का मानचित्र है जो सतत परिवर्तनशील जीवन में अतीत, वर्तमान और भविष्य को साथ रखते हुए तथा अपनी जीवन वृत्ति को निभाते हुए अपनी वैयक्तिक तृप्ति पाने में हमारी मदद करेगा। सबक भूतकाल, आनंद वर्तमान काल, लालसा भविष्यकाल। ikigai, ikigai पथ। ikigai पथ निर्धारण के माध्यम से हम अपने अतीत, वर्तमान और भविष्य के बीच संतुलन स्थापित करने के प्रयास करते हैं ताकि हम संतृप्त रह सकें और अपनी प्रतिभा को विकसित करते हुए अपने सभी लक्ष्य प्राप्त कर सकें। जापान यात्रा के लिए हमने तीन जगहें चुनी जिनके आधार पर यह किताब तीन मुख्य भागों में बंट गई है। पहला, भविष्य की यात्रा, टोक्यो। जापान की राजधानी टोक्यो में हम बुलेट ट्रेन की सवारी करेंगे और सितारों जितने ऊंचे लक्ष्य रखते हुए अपने आदर्श भविष्य की रूपरेखा तैयार करेंगे। ये सच है कि हम जो चाहें वो हासिल कर सकते हैं। इस पर यदि कोई सीमा है तो बस ये कि हम कितना हासिल करने की सोच सकते हैं। इस भाग में कुछ अभ्यास मिलेंगे जो आपको अपनी पूरी क्षमता को ध्यान में रखते हुए भविष्य की ऐसी योजना बनाने में मदद करेंगे जिससे आपके अंदर का शिनकानसेन प्रभाव जागृत हो सके।
दूसरा, अतीत की यात्रा, क्योटो। इस प्रांत का भ्रमण हम एक धीमी चाल वाली गाड़ी से करेंगे, जो हमें यहाँ की प्राकृतिक छवि और पुरानी परंपराओं को देखने समझने का समय दे। इस धीमी गाड़ी में अतीत की एक ललक रहेगी, जो हमें अपने बीते हुए जीवन पर विचार करने में मदद करेगी, जिससे हम खुद को बेहतर ढंग से समझ सकेंगे। एक पुरानी ग्रीक सूक्ति है, खुद को पहचाने। कैसे पहचाने? इसका एक हल इससे मिलता है कि अब तक आई चुनौतियों का हमने कैसे सामना किया है। अनुभवों को सकारात्मक दृष्टिकोण से देखना चाहिए। ऐसा करना शारीरिक और भावनात्मक दोनों स्तरों पर अच्छा रहता है। बीते हुए दिनों की समझ हमारे जीवन वृत्त को एक अर्थ देती है। बचपन और किशोरावस्था की अपनी इच्छाओं व लालसाओं को फिर से देखने से हमें अपने ikigai को पहचान पाने के बहुत महत्वपूर्ण संकेत मिलते हैं। तीसरा, वर्तमान की यात्रा, ईसे। ईसे का मुख्य मंदिर 2000 वर्षों से अधिक पुराना है। क्या इसे अतीत की निशानी नहीं मानना चाहिए? पता नहीं, क्योंकि जापान के निवासी इस ऐतिहासिक संरचना को हर 20 साल बाद गिराकर उसका पुनर्निर्माण करते हैं। इस तरह ईसे का मंदिर निरंतर वर्तमान में जीता है। ये परंपरा हमें दिखाएगी कि अतीत के भार से दबे रहना कितना अविवेकपूर्ण हो सकता है, क्योंकि हम कभी भी कुछ भी कर सकने के लिए पूरी तरह स्वतंत्र हैं। ईसे मंदिर के परिसर में पैदल घूमते हुए हम वहां स्थित दूसरे मंदिरों को भी देखेंगे, जहां हम एंसो वृत्त खींचना सीखेंगे और समझ सकेंगे कि कैसे यहां तीरंदाजी जैसा प्राचीन अभ्यास भी हमारी आत्मा को वर्तमान में रहने के लिए बाध्य कर सकता है। हम देखेंगे कि कैसे कोई भी कला हमें वर्तमान से जुड़े रहते हुए प्रवाह की दशा में लाने का एक चमत्कारी साधन हो सकती है। ये बस एक किताब नहीं है। यदि आप इसे ध्यानपूर्वक सुनेंगे और इसमें बताई गई बातों को अपने दैनिक जीवन में उतारेंगे, तो आप पाएंगे कि ये किताब आपको उस जगह ले जाएगी जो अब तक बस आपकी कल्पना में थी। अब आप खुद को तैयार कर लें, क्योंकि अब आप नए परिदृश्य देखेंगे और देखकर चकित हो जाएंगे। एक गहरी सांस लें और अपने मानस पटल को खुला रखें। यात्रा शुरू होने ही वाली है। साथ चलने के लिए धन्यवाद। Hector Garcia, Francesc Miralles.
भाग एक, भविष्य की यात्रा। टोक्यो। अपने लिए बड़ी कार्य योजनाएँ बनाने और उन्हें फलीभूत होते देखने के लिए आवश्यक आंतरिक अनुशासन विकसित करने हेतु शिनकानसेन प्रभाव और अन्य तकनीकें। हमने शिंजुकु स्टेशन से अपनी यात्रा शुरू की। 30 से 40 लाख लोग रोज स्टेशन से गुजरते हैं। Guinness book of world records में इसे विश्व का व्यस्ततम यातायात केंद्र बताया गया है। शिंजुकु इस बात का साक्षात उदाहरण है कि जापान क्या कुछ कर सकता है। इस स्टेशन पर किसी से मिल पाना एक बहुत बड़ी चुनौती है। 200 से अधिक द्वार हैं। गलत दरवाजे से घुसना अर्थ का अनर्थ कर देगा। मिल पाने में कोई परेशानी ना हो, इसलिए हमने पार्क हयात होटल की बावनवीं मंजिल पर स्थित न्यूयॉर्क बार में मिलना तय किया। प्रसंगवश बताते चलें कि लॉस्ट इन ट्रांसलेशन फ़िल्म के अनेक दृश्यों की शूटिंग इसी बार में हुई थी। मोमबत्तियों से सजी हमारी मेज के चारों तरफ़ एक बड़ी गोल खिड़की से टोक्यो की ऊँची इमारतों का महासागर नज़र आ रहा था। शहर यूँ चमक रहा था, मानो अभी अभी तारों भरे आकाश में बदल जाएगा। एक जैज बैंड माइल्स डेविस की रची एक धुन बजा रहा था। टोक्यो में आकर तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि तुम भविष्य में पहुँच गए हो? यामाजाकी विस्की का एक घूंट लेते हुए फ्रांसेस्क ने पूछा। यह भी एक कारण है कि मैंने यहीं रहना पसंद किया। हेक्टर ने कहा, साइंस फिक्शन और भविष्य की कल्पनाएँ हमेशा मुझे प्रिय लगी हैं। लेकिन क्या ये कभी तुम्हें थकाता नहीं? सब कुछ हमेशा बिल्कुल सही रखने की यहाँ की सनक तुम्हें कुछ अमानवीय नहीं लगती? हम्म, लगती है कभी कभी ऐसी हर तरह से सही आदर्शवादी जगह में काम करना कितना दम घोंटू हो सकता है, इस पर मैं घंटों बोल सकता हूँ। लेकिन मैं इसके शुभ और सुंदर पक्षों पर ही ध्यान देता हूँ। ठीक है तो कुछ सकारात्मक बताओ। अगर कोई पूछे कि जापान में 12 साल रहकर तुमने क्या सीखा, तब तुम क्या कहोगे? गमबरीमासु। तिरामिसु? फ्रांसेस्क ने हंसकर कहा, तिरामिसु नहीं, गंबारी मासु। इसका अर्थ है लक्ष्य तक पहुँचने के लिए यथासंभव कोशिशें करते रहना। जापानी इस शब्द का उपयोग तब करते हैं जब कोई भारी चुनौती सामने आ पड़े, चाहे उनके व्यक्तिगत जीवन में, चाहे खेलकूद के मैदान में, या फिर उनके काम धंधे के सिलसिले में।
गंबरी मासू का मतलब है हार कभी नहीं मानना। जापानियों का यही गुण मुझे सबसे अधिक पसंद है। हाँ, ये जल्दी हार नहीं मानते, फ्रांसेस्क ने भी कहा। तब भी नहीं जब लक्ष्य असंभव दिखता है। यही तो शिनकानसेन प्रभाव है। बिल्कुल, वे लक्ष्य जो असंभव लगे या फिर हमारे ऊँचे, बहुत ऊँचे अरमान, ये सब हम में शिनकानसेन प्रभाव जगा देते हैं। लेकिन अगर हम गंबारी मासु यानी अटूट लगन को बरकरार नहीं रख पाए तो भविष्य के हमारे ऊँचे सपने बस सपने रह जाएँगे, सच्चाई में कभी नहीं बदल पाएँगे। अपने शिनकानसेन प्रभाव को जगाने के लिए तैयार हो जाओ हेक्टर। इस सफ़र में हम अपनी किताब पूरी करने जा रहे हैं। गंबारी मासु। पार्क हयात से निकलकर हम शिंजुकु स्टेशन के निकट की तंग गलियों में छुपे एक छोटे से बार में पहुँचे। नियॉन लाइट और लगातार हो रही चहल पहल से लगा जैसे यहाँ रात कभी होती ही नहीं। शिबुया की ही तरह टोक्यो का ये इलाका भी कभी सोता नहीं है। यहाँ की आबो हवा में जैसे आराम की कोई गुंजाइश ही नहीं है। हर कोई बस भागा जा रहा है, हर पल को ज़्यादा से ज़्यादा जीने की कोशिश में, ज़्यादा से ज़्यादा कमाने और उस कमाई से ज़्यादा से ज़्यादा मज़े लूटने की कोशिश में। उस छोटे से बार में बस तीन लोगों के बैठने भर की जगह थी। वहाँ हम एक शख्स से मिले जो चालीस से भी अधिक वर्षों से टोक्यो नगर परिषद में काम कर रहा था। हमने थोड़ी देर तक उससे बातें की। इस पूरे दौरान वो एक अनजान व अजीब नवयुवक जो एक टोकरी में दो बिल्लियाँ लिए खड़ा था, लगातार हमें देखे जा रहा था। और फिर हम उसके साथ वहाँ से निकलकर एक दूसरी गली में घुस गए। एक बहुत ही बदहाल इमारत की कुछ मंजिलें चढ़कर हम एक ओकिनावी रेस्तरां में पहुँचे, जहाँ एक युवक जापान के दक्षिणी द्वीपों के एक तार वाद्य सानशिन पर पारंपरिक धुनें बजा रहा था। वहाँ का माहौल हमें अपनी पिछली यात्रा की याद दिलाने लगा, जब हम अपनी पहली किताब ikigai लिखने के लिए ओगिमी गए थे। उसी ओकिनावी धुन पर टोक्यो की हमारी पहली रात खत्म हुई। अगले दिन हम विश्व प्रसिद्ध बुलेट ट्रेन पर थे। शतायु लोगों का गाँव। अपनी पिछली किताब ikigai, लंबे और सुखी जीवन के जापानी रहस्य में हमने ओगिमी के अपने अनुभव लिखे हैं। ओकिनावा द्वीप के उत्तरी भाग में बसा है ओगिमी गाँव, जहाँ बस 300 के करीब लोग रहते हैं। माना जाता है कि यहाँ के लोगों की जीवन प्रत्याशा दुनिया में सबसे अधिक है। ओगिमी के बाशिंदे दीर्घायु का सुख तो भोगते ही हैं, साथ ही कैंसर और मधुमेह जैसी बीमारियों की दर भी यहाँ जापान की तुलना में सबसे कम है।
उनके जीवन को समझने के लिए अनेक वैज्ञानिक यहाँ आते रहते हैं। हम वहाँ कैमरा लेकर गए थे और एक सप्ताह में हमने एक सौ से अधिक दीर्घायु लोगों से बातचीत की थी। हमने उनसे उनकी दिनचर्या पूछी, उनके भोजन, उनके परिवार और उनके मित्रों के बारे में पूछा और अंत में उनके लंबे स्वस्थ जीवन के रहस्य भी पूछे। कहने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए कि हमने उनसे ये भी जाना उनके ikigai क्या थे। उनके साथ रहते हुए हमने देखा कि उनमें से कोई ऐसा नहीं था जिसे हम रिटायर्ड कह सकें। वे सभी व्यस्त जीवन जी रहे थे, बल्कि कुछ तो एक से अधिक कामों में लगे थे। जब से तुमने उस दुकान के खाते लिखने का काम छोड़ा है, तब से तुम में वो बात नहीं रही। बयानवे साल की अकीको ने हमारे सामने ही अपनी छियानवे साल की एक मित्र को इस बात के लिए झड़कते हुए कहा कि वो काम छोड़ने के बाद आराम से बैठ गई थी। अकीको अपने इलाके की एसोसिएशन की प्रमुख थी। साथ ही साथ वो गाँव की एक दुकान पर हाथ से बने थैले भी बेचती थी। पूरी तरह सक्रिय अकीको ने हमसे कहा था, अगर आप कुछ नहीं करेंगे तो मौत आपको खोजती चली आएगी। हमारी इस छानबीन के निष्कर्ष थे कि इस गाँव में रहने वाले शतायु लोग अपने ikigai को जानते थे और उसके मुताबिक हमेशा किसी न किसी काम में लगे रहते थे। दीर्घायु जीवन का शायद सबसे बड़ा रहस्य है सदा व्यस्त रहना, अपना समय उन क्रियाकलापों में लगाना जो आपके दिल के करीब हैं। पहला स्टेशन, शिनकानसेन, बुलेट ट्रेन सोच। इससे पहले कि हमारी बुलेट ट्रेन यात्रा शुरू हो, हम आपको इस ट्रेन के इतिहास से परिचित करवाना चाहेंगे और ऐसा करने के लिए हम 25 साल पीछे जाकर जैक वेल्च नाम के एक आदमी की खोज खबर लेंगे। संभव है कि आप इस नाम से परिचित ना हो। जैक वेल्च सन 1972 से 2001 तक जनरल इलेक्ट्रिक के अध्यक्ष थे और उन्हें 20वीं सदी का सबसे कामयाब मैनेजर माना जाता है। वेल्च ने अपनी कंपनी के प्रबंधकों के लक्ष्यों और उन लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए तय किए हुए कामों की हर तिमाही पर समीक्षा करने की परिपाटी डाली थी। आज भी प्रायः सभी बड़ी व मझोले स्तर की कंपनियों में ऐसा किया जा रहा है। तिमाही समीक्षा की उनकी ये प्रणाली काफ़ी समय तक ठीक काम कर रही थी, लेकिन फिर वेल्च ने देखा कि कुछ विभागों की कार्यकुशलता कम होने लगी। ऐसा क्यों हो रहा था?
कम से कम मुश्किलों वाला रास्ता। प्रबंधकों के काम करने के तरीके को बारीकी से जांचने पर वेल्च ने पाया कि कुछ विभागों में प्रबंधक जानबूझकर अपने लिए बहुत मामूली, कभी-कभी तो बिल्कुल महत्वहीन तिमाही लक्ष्य निर्धारित कर रहे थे। वे ऐसे लक्ष्य तय कर रहे थे जिन्हें वे बिना किसी कठिनाई के, बिना कोई परिश्रम किए पूरा कर सकें। इसे ही कम से कम मुश्किलों वाला रास्ता चुनना कहते हैं। अब हम देखेंगे कि कैसे कोई बदलाव किसी कंपनी के कामकाज में क्रांति ला सकता है, या फिर जिस रास्ते पर कंपनी चल रही है उसी रास्ते पर बस थोड़ी दूर और ले जा सकता है। हम इन बदलावों को क्रांतिकारी परिवर्तन यानी रेडिकल चेंज और वृद्धिशील परिवर्तन यानी इंक्रीमेंटल चेंज कहेंगे और इन्हें हम लोकप्रिय व्यंजन ऑमलेट के माध्यम से देखेंगे। इंक्रीमेंटल बनाम रेडिकल ऑमलेट। वृद्धिशील परिवर्तन यानी इंक्रीमेंटल चेंज पहले से चली आ रही किसी चीज में बस थोड़ा और सुधार लाता है। बतौर मिसाल, जब किसी स्पेनी रसोइये ने ऑमलेट में आलू के भुने टुकड़े डालने की सोची तो उसने ऑमलेट को पटेटो ऑमलेट में बदल दिया। ऑमलेट तो पहले से खाया जा रहा था, भुने आलू मिलाने से उसका स्वाद थोड़ा बदल गया। क्रांतिकारी परिवर्तन यानी रेडिकल चेंज तो बहुत पहले आया था, तब जब किसी ने पहली बार अंडों को फोड़कर और फेंटकर उन्हें गर्म तवे पर सेंका था। तब एक नई चीज बनी थी, ऑमलेट, जो उससे पहले नहीं हुआ करती थी। निसंदेह उस दिन स्वाद की दुनिया में एक क्रांतिकारी बदलाव आया था। एक बहुत सामान्य अनुभव है कि जब किसी काम के मुख्य उद्देश्य पूरे हो जाते हैं, तब हम सभी थोड़े ढीले पड़ जाते हैं और फिर उतना ही काम करते हैं जिससे कि गाड़ी रुके नहीं। सच्चाई यह है कि हम सभी तबीयत से आराम तलब हैं, लेकिन अगर हम खुद को बेहतर बनाना चाहते हैं और नई ऊंचाइयां छूना चाहते हैं तो हमें आराम तलबी की इस प्रवृत्ति को छोड़ना पड़ेगा और यह सुनिश्चित करना पड़ेगा कि हमारा लक्ष्य कभी भी आंखों से ओझल ना हो। कम से कम मुश्किलों वाला रास्ता चुनने की ये प्रवृत्ति केवल काम धंधे तक सीमित नहीं है, अपितु जीवन के विभिन्न आयामों में इसके दर्शन होते हैं। यथा अपने शरीर और स्वास्थ्य की देखभाल करने में, अपने जीवन साथी और अपने बच्चों के साथ हमारे रिश्ते में, अपनी मित्रता को संभाले रखने में या अपने खाली समय के उपयोग में और अपने बौद्धिक, कलात्मक या आध्यात्मिक लक्ष्यों की प्राप्ति के प्रयास में भी।
आलस के चलते या शायद तेज रफ्तार ज़िंदगी के चलते हम खाने सोने के मामले में भी तब तक यही रवैया अपनाए रहते हैं जब तक शरीर हमें गंभीर चेतावनी ना देने लगे। इसी तरह हम अपने पार्टनर के साथ भी संबंधों को पुराना पड़ने देते हैं, जब तक कि कोई संकट की स्थिति पैदा ना हो जाए। ऐसा ही हम जीवन के अन्य क्षेत्रों में भी करते हैं। समय समय पर हम इस स्थिति को थोड़ा ठीक करने की कोशिश करते हैं। इसमें कुछ सुधार भी लाते हैं। जैसे कि जनरल इलेक्ट्रिक के कुछ प्रबंधक अपनी तिमाही समीक्षा के लिए करने लगे थे। लेकिन वैसे प्रयासों से स्थिति में कोई सार्थक परिवर्तन नहीं आता। ऐसी बात नहीं कि ऐसा हमेशा आलस के चलते होता है। कभी कभी हम बस उसे बनाए रखने में व्यस्त रहते हैं, जिसे हमने कभी खून पसीना एक करके खड़ा किया था और जिसे आगे बढ़ा सकने के लिए हमारे पास न तो पर्याप्त ऊर्जा रहती है और न समय, या फिर क्रांतिकारी परिवर्तन से हम भीतर ही भीतर कुछ डरते हैं। मिकावा का राज। जैक वेल्च मानव स्वभाव से जुड़ी इस समस्या को लेकर काफ़ी चिंतित रहते थे। वे समझ नहीं पा रहे थे कि जो विभाग पहले से ही अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, उनके कर्मचारियों को जोखिम लेने और नवाचार करने हेतु कैसे प्रेरित किया जाए। वेल्च को इसका जवाब उन्नीस सौ तिरानवे में तब मिला जब वे टोक्यो आए हुए थे। टोक्यो में वे ईजी मिकावा से मिले। मेडिकल टेक्नोलॉजी के विशेषज्ञ मिकावा उन दिनों जनरल इलेक्ट्रिक की जापानी शाखा के अध्यक्ष थे। मिकावा के नेतृत्व में जनरल इलेक्ट्रिक की जापानी शाखा अपने उत्पादों में बहुत तेज़ी से बदलाव लाते हुए कंपनी की दूसरी शाखाओं से बहुत आगे बढ़ गई थी। वो वर्षों से दुनिया की सबसे तेज और सबसे अच्छी टीएसी यानी कंप्यूटर टोमोग्राफी मशीनें बाज़ार में लाते रहकर इस क्षेत्र में अग्रणी बनी हुई थी। स्वाभाविक रूप से वेल्च मिकावा से बहुत प्रभावित हुए। तब मिकावा ने वेल्च को वो रहस्य बताया जो आपके द्वारा सुनी जा रही इस किताब के लिखे जाने की भी प्रेरणा बनी है। बकौल मिकावा, अगर आप चाहते हैं कि कोई ट्रेन अपनी वर्तमान रफ्तार से 10 किलोमीटर प्रति घंटा तेज चले तो आप बस कुछ एक हॉर्स पावर अधिक शक्तिशाली इंजन ले लेंगे। लेकिन यदि आप 150 किलोमीटर प्रति घंटे चलने वाली ट्रेन को 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाना चाहें तो आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में सोचना पड़ेगा। मसलन, क्या हमें पूरी रेल लाइन बदलनी होगी? क्या हमें नए सस्पेंशन सिस्टम की ज़रूरत पड़ेगी? क्या ट्रेन के डब्बों को ज़्यादा एरोडायनामिक बनाना पड़ेगा? आपको बिल्कुल अलग तरह से सोचना पड़ेगा, ढर्रे से अलग हटकर देखना होगा। कुछ चीज़ें बदलने भर से नई ट्रेन नहीं मिल सकती। उसके लिए एकदम नए सिरे से शुरू करना पड़ेगा। एक लगभग असंभव लगने वाला कार्य।
मिकावा की इस आँखें खोल देने वाली अवधारणा की उत्पत्ति को जानने के लिए हम सन उन्नीस सौ सत्तावन में चलते हैं। विश्व युद्ध के बाद जापानी अर्थव्यवस्था में हो रही तीव्र प्रगति, यानी जापानी चमत्कार के दिनों में जापान सरकार ने टोक्यो और ओसाका के बीच एक बहुत तेज गाड़ी चलाने का निर्णय लिया और इसके लिए जापान रेलवे जेआर को आदेश दिए। कुछ महीने बाद जापान रेलवे के इंजीनियरों ने 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकने वाली एक ट्रेन का प्रस्ताव रखा। उस समय के लिहाज से यह बेहद तेज रफ्तार थी। यदि यह प्रस्ताव स्वीकृत हो जाता तो वो गाड़ी दुनिया की सबसे तेज गाड़ियों में से एक होती। किंतु जापान रेलवे के शीर्ष प्रबंधन की प्रतिक्रिया बिल्कुल अप्रत्याशित थी। उन्होंने कहा, हमें ऐसी गाड़ी चाहिए जो इससे दूनी रफ्तार से चले। रेल इंजीनियर हैरान रह गए और कहने लगे कि यह असंभव है। 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार किस्से कहानियों में ही मिल सकती है। मगर शीर्ष प्रबंधन यही रफ्तार चाहता था। वे जितने चाहे उतने पैसे खर्च करने को तैयार थे, क्योंकि सरकार ने उन्हें इस असंभव काम को संभव करने के लिए ब्लैंक चेक दे रखा था। शिनकानसेन प्रभाव। कुछ महीनों बाद रेल इंजीनियर एक नया प्रस्ताव लेकर आए, जिसमें सब कुछ बदल देने की बात थी। उन्होंने कहा कि उनके विचार से इस असंभव प्रतीत होती रफ्तार को पाने के लिए अभी जो रेल लाइनें डली हैं, उनको आमूल चूल बदलना होगा। उनकी आकृति, उनकी ऊंचाई और चौड़ाई सब बदलनी पड़ेगी। फूजी पर्वत के आसपास के पहाड़ी इलाके में सुरंगें बनानी पड़ेंगी, जिस पर शायद बजट का एक बड़ा हिस्सा खर्च हो जाए। ट्रेन की डिजाइन में बुनियादी बदलाव लाना पड़ेगा, ताकि ऐसी गाड़ी बने जो अभी की ट्रेनों की तुलना में बेहद हल्की तथा अधिक एरोडायनामिक हो, जो हवा के प्रतिरोध को नगण्य कर दे। कहने का अर्थ ये कि 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार बढ़ाने के लिए एक दो परिवर्तन शायद पर्याप्त रहते, लेकिन रफ्तार दूनी करने के लिए सब कुछ बदलने की जरूरत थी। रेल यातायात को एक बिल्कुल नए दृष्टिकोण से देख सकने की जरूरत थी। ये एक क्रांतिकारी बदलाव था जो शिनकानसेन प्रभाव से आया। आज इंजीनियरिंग और उद्योग व्यवसाय में इसका उपयोग बहुत प्रचलित है, लेकिन हम अपने जीवन के विभिन्न विभागों में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। जिस काम को इंजीनियरों ने पहली बार सुनकर असंभव करार दिया था, वो 1964 में पूरा हो गया। जापान सरकार की ललकार के बस छह वर्ष बाद विश्व इतिहास की पहली बुलेट ट्रेन का उद्घाटन टोक्यो ओलंपिक के लिए हुआ।
जापान की इस उपलब्धि के आगे दुनिया भर के इंजीनियरों ने दांतों तले उंगलियाँ दबा ली थी। पहले गाड़ियाँ टोक्यो से ओसाका के लिए छह घंटे चालीस मिनट लेती थी। शिनकानसेन ने उसे घटाकर तीन घंटे दस मिनट कर दिया। दुनिया की पहली बुलेट ट्रेन को बनाने में जो नई बातें सीखने को मिली, उनसे पूरी दुनिया में रेल यातायात में क्रांति आ गई, जिसके प्रभाव आगामी दशकों तक छाए रहे। इस महत्वपूर्ण खोज, जिसका लाभ आज भी दिख रहा है, कि दिशा में पहला कदम था बिल्कुल नए ढंग से सोचना, एकदम लीक से हटकर विचार करना। Shinkansen bullet train. Shinkansen का शाब्दिक अर्थ होता है नई प्रमुख रेल लाइन। 1964 में उद्घाटन के समय इस नई प्रमुख लाइन पर टोक्यो और ओसाका के बीच जो ट्रेन चली थी, उसका नाम हिकारी था, जिसका अर्थ है प्रकाश। हिकारी विश्व की पहली ट्रेन थी जो 200 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक की रफ्तार से चल सकी थी। जापान से बाहर हिकारी ट्रेन और शिनकानसेन लाइन दोनों के लिए लोकप्रिय नाम हुआ जापानी बुलेट ट्रेन। शिनकानसेन सोच। ईजी मिकावा ये बताते नहीं थकते थे कि किस तरह बुलेट ट्रेन सोच को उन्होंने अपनी कंपनी के कामकाज के सभी आयामों में लागू किया हुआ था। उदाहरण के तौर पर, यदि कोई विभाग प्रमुख उनसे कहता कि वो लागत में पाँच प्रतिशत की कटौती का लक्ष्य लेकर चल रहा है तो मिकावा उससे कहते कि कम से कम पचास प्रतिशत कटौती के उपाय तलाशो। जैक वेल्च ईजी मिकावा के इस दृष्टिकोण से बेहद प्रभावित हुए और उन्होंने इसे जनरल इलेक्ट्रिक की सभी शाखाओं में लागू कर दिया। अब कंपनी के सभी हाकिम मुलाजिमों को, सभी विभागों को अपनी तिमाही समीक्षा के लिए अपने बुलेट ट्रेन लक्ष्य बताना ज़रूरी हो गया। यह भी एक मुख्य कारण है कि 100 वर्षों से भी अधिक पुरानी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक, जिसमें लाखों लोग काम करते हैं, आज भी अपने नए नए उत्पादों के लिए जानी जाती है और किसी भी कंपनी से टक्कर ले सकती है। यदि आपका लक्ष्य ऐसा है जिसे पूरा होने में 10 वर्ष लगेंगे तो उसे प्राप्त कर पाने के लिए आपकी सबसे अच्छी नीति रहेगी ये सोचना कि कैसे आप उसे एक वर्ष में पूरा कर पाएँगे। इलॉन मस्क, एक विद्रोही उद्योगपति। जो कंपनियाँ या जो लोग अपने लिए बुलेट ट्रेन लक्ष्य निर्धारित करते हैं, वे औरों से अलग दिखने लगते हैं। बतौर मिसाल, इलॉन मस्क ने उड़ान भरने और सकुशल उतर पाने में सक्षम रॉकेट बनाने का संकल्प लिया। बहुतों को उस संकल्प में एक पागल की सनक भर दिखी।
मगर अपनी निजी कंपनी स्पेसएक्स के तहत मस्क ने केवल 10 वर्षों में वो कर दिखाया जो नासा अपने तमाम रिसर्च के बावजूद 50 साल में भी नहीं कर पाया था। एलॉन मस्क ने हाइपरलूप भी डिज़ाइन किया है, जो कि एक जमीनी यातायात प्रणाली है, जिससे 1200 किलोमीटर प्रति घंटे तक की रफ्तार मिल सकती है। इसके अलावा उनका एक और बुलेट ट्रेन लक्ष्य है पहली बार मंगल ग्रह पर किसी मनुष्य को भेजना। क्या वे इस लक्ष्य को हासिल कर पाएँगे? और आप आप अपने जीवन के किस क्षेत्र में शिनकानसेन प्रभाव का प्रयोग करना चाहेंगे? अपना पहला शिनकानसेन लक्ष्य निर्धारित करें। कोई सपना या अरमान तभी सपना या अरमान कहला सकता है जब वो पहली नज़र में असंभव लगे। अगर आपको लगता है कि आप इसे आसानी से पा सकते हैं तो वो आपका बुलेट ट्रेन लक्ष्य नहीं कहला सकता। असंभव लगते लक्ष्यों को देख पाने के लिए आपको लीक से हटकर सोचना पड़ेगा और पुराने विचारों व काम करने के पुराने तरीकों को कचरे की टोकरी में डाल देना पड़ेगा। अपने शिनकानसेन लक्ष्यों को लिखने से घबराइए या कतराइए मत। क्या आप अपना खुद का हेलीकॉप्टर उड़ाना चाहते हैं? लिखिए इसे। क्या आप अलास्का जाकर ऑरोरा बोरियालिस देखना चाहते हैं? लिखिए इसे। क्या आप अपने पारिवारिक व्यवसाय की बिक्री तीन गुनी देखना चाहते हैं? लिखिए इसे। क्या आप कोई फ़िल्म निर्देशित करना चाहते हैं? लिखिए इसे। हम अपने लक्ष्यों को कागज़ पर लिखकर रखने पर इतना ज़ोर इसलिए देते हैं क्योंकि भले ही ये सुनने और करने में मामूली लगे, पर लक्ष्य प्राप्ति की दिशा में पहला महत्वपूर्ण कदम होता है। चलिए, शुरू हो जाइए। मेरा पहला शिनकानसेन लक्ष्य है। यह पक्की बात है कि लिखने भर से यह पूरा नहीं होने वाला। इसलिए लक्ष्य लिख लेने के बाद आप वे दस कदम लिखें जो आप अपने पहले शिनकानसेन लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उठाने जा रहे हैं। क्या करेंगे, कैसे करेंगे और कब शुरू करेंगे, सब लिख डालिए। उदाहरण के लिए, अगर मेरा पहला शिनकानसेन लक्ष्य है एक हज़ार लोगों के सामने भाषण देना, तो इसके लिए मेरे दस कदमों की सूची इस प्रकार हो सकती है। जनता के सामने बोलने के विषय पर लिखी किताबें खरीदना, उन सफल संभाषणकर्ताओं से मिलना जो मेरा पथ प्रदर्शन कर सकें, अपने पसंदीदा वक्ताओं के वीडियो यूट्यूब पर देखना, बोलते हुए खुद को कैमरे में रिकॉर्ड करना और फिर उसे कंप्यूटर पर देखना, अभ्यास के लिए किसी स्थानीय कार्यक्रम में कुछ लोगों के सामने बोलना, सभा में बोलना सिखाने वाले किसी कोर्स में नामांकन कराना तथा मंच के भय को भगाने के लिए रंगमंच की किसी कक्षा में नामांकन कराना। दक्षिण अमेरिकी देश उरुग्वे के कोच मारियो रेज इस बात पर जोर देते हैं कि हम अपने सभी दस कदमों के बारे में ये लिखें कि उनके तहत हम क्या-क्या करेंगे, कैसे करेंगे और कब करेंगे। उदाहरण के तौर पर, क्या करना है? भाषण देने पर किताबें पढ़नी है। कैसे करना है? पुस्तकों की किसी नामी गिरामी दुकान पर जाकर मार्गदर्शन लेंगे। कब करना है? कल ढाई बजे ऑफिस में ब्रेक के दौरान। जब आप दसों कदम लिख लें और हर एक कदम के क्या, कैसे और कब सुनिश्चित कर लें, तो आखिर में अपने दस्तखत जरूर कर दीजिएगा ताकि ये एक वचन पत्र बन जाए। अब इस कागज को किसी ऐसी जगह रखें जहां दिन में कई बार आपकी नजर पड़ती हो। एक बार आपने इस वचन पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए तो फिर अब आप पीछे नहीं मुड़ सकते। बुलेट ट्रेन अब चल पड़ेगी। दूसरा स्टेशन, माउंट फूजी, सीमा को फैलाना। हमारी ट्रेन सबसे पहले मिशिमा स्टेशन पर रुकी। यह अपेक्षाकृत शांत स्टेशन है। यहां यात्रियों को सूचित करने के लिए घोषणा हुई कि अब माउंट फूजी का नजारा होने वाला है। उस वक्त तक हम नहीं जानते थे कि जापानियों का ये पवित्र पर्वत शिखर आज ट्रेन से हमें दिखेगा या कोहरे के पर्दे के पीछे छिपा रह जाएगा। जानकार यात्री जब टोक्यो से क्योटो आने जाने के लिए शिनकानसेन यानी बुलेट ट्रेन का टिकट खरीदते हैं तो डब्बे में माउंट फूजी की तरफ की सीट मांगते हैं और फिर उन सीटों पर वे उस पर्वत रूपी आत्मा यानी माउंट फूजी के वैभव को देख पाने के लिए बेचैन बैठे रहते हैं। बहरहाल हमें डर था कि अगर उस दिन मौसम साफ नहीं हुआ तो बुलेट ट्रेन माउंट फूजी की विशालता को लगभग छूते हुए निकलेगी जरूर, पर हम उसे देख नहीं पाएंगे। माउंट फूजी सर्वदा वहीं रहता है, जैसे कि हमारे जीवन के सभी बड़े-बड़े लक्ष्य हमेशा अपनी जगह पर ही रहते हैं, लेकिन सांसारिक कुहासे के चलते कभी-कभी हम उन्हें देख नहीं पाते। अमरता का पर्वत। माउंट फूजी का सबसे पुराना लिखित संदर्भ दसवीं सदी की एक कथा में मिलता है। इस कथा के अनुसार जापान के सम्राट पहले अमर होते थे, पर दसवीं सदी के बाद वे अमर नहीं रहे और ऐसा कागुया नाम की एक नव यौवना के चलते हुआ, जो चांद से आई थी और जिसने सम्राट के विवाह प्रस्ताव को ठुकरा दिया था। अगस्त माह की एक रात, जबकि आसमान में पूर्णिमा का चांद जगमगा रहा था, असाधारण रोशनी के एक किरण समूह ने कागुया को सोख लिया और इस तरह चांद पर रहने वाले उसके लोग उसे वापस घर ले गए।
सम्राट अभी भी कागुया के प्रेम के वशीभूत थे। अतः उन्होंने उसे एक चिट्ठी लिखी और अपनी सेना की एक टुकड़ी को आदेश दिया कि उनके उस चिट्ठी रूपी संदेश को माउंट फूशी, शब्दार्थ मृत्युहीन के शिखर पर पहुंचाए। प्राचीन जापानियों के लिए चाँद का निकटतम स्थान माउंट फूजी ही था। पर्वत शिखर पर पहुंचकर सैनिकों ने सम्राट के आदेशानुसार उस पत्र को आग के हवाले कर दिया। इस उम्मीद से कि पत्र के जलने से निकलने वाला धुआँ चाँद तक जाएगा और उसके साथ शायद सम्राट के शब्द भी कागुया तक पहुँच जाएँगे। पत्र के साथ साथ उन्होंने सम्राट को अमर बनाने वाला अमृत भी जला दिया, क्योंकि अब सम्राट अमर रहना नहीं चाहते थे। फूशी शब्द का अर्थ मृत्युहीन या अमर होता है। समय के साथ इसका उच्चारण फूजी हो गया, अर्थात भरपूर, धन संपत्ति, सैनिक। शायद उन बहादुर सैनिकों के संदर्भ में जो चाँद पर संदेश भेजने के लिए शिखर तक चढ़े थे। कहते हैं, उसके बाद से जब भी फूजी पर्वत फटता है तो उससे निकलने वाला धुआँ सम्राट के शब्दों को चाँद तक ले जाता है, कागुया के पास। इस प्रसंग में प्रेम तो है ही, साथ ही साथ असंभव को संभव कर सकने की एक चिरंतन आशा भी है। सर रदरफोर्ड एल्कॉक का पर्वतारोहण। हालाँकि इस ज्वालामुखी के हिमाच्छादित शिखर पर सबसे पहले चढ़ने वाला कोई शाही सैनिक नहीं, अपितु एक बौद्ध श्रमण था। छह ईस्वी में उसने शिखर पर अपने कदम रखे थे, सम्राट के सैनिकों के बहुत पहले। उससे पहले तक उस शिखर तक पहुँचने को असंभव माना जाता था, परंतु उसके बाद बहुतों ने इस असंभव कृत्य को संभव कर दिखाया। लेकिन क्या आपको मालूम है कि 19वीं सदी में मेइजी काल की शुरुआत के कुछ पहले तक विदेशियों और स्त्रियों का इस पर्वत पर जाना वर्जित था, क्योंकि इसे पवित्र माना जाता था? सन 1860 में जापानी प्रहरियों के साथ नौ ब्रिटिश पर्वतारोहियों के दल का नेतृत्व करते हुए जब ब्रिटिश राजनयिक sir Rutherford Alcock Mount Fuji के धवल हिमाच्छादित शिखर तक पहुँचे, तब वे ऐसा कर पाने वाले पहले विदेशी हुए। लेकिन जापानी अधिकारियों ने नवंबर के अंत में पहाड़ पर चढ़ने के उनके निर्णय को अविवेकपूर्ण बताया था। खराब मौसम के चलते एक असंभव काम और उन्हीं दिनों एक तूफ़ान भी जापान की तरफ़ बढ़ा आ रहा था। जिस दिन एल्कॉक ने चढ़ाई शुरू की थी, उस दिन वाकई एक तूफ़ान आ रहा था। कुछ सरकारी अधिकारियों ने उस तूफ़ान को एक दैवी संकेत बताया था। विदेशियों के लिए देवताओं की चेतावनी कि तुम जो करना चाहते हो, वो तुम्हारे लिए वर्जित है।
लेकिन इस काम को असंभव बताने वालों को अनसुना करते हुए रदरफोर्ड अपने दल के साथ एक एक कदम बढ़ाते हुए अंततः शिखर पर पहुंचकर ऐसा कर पाने वाले पहले विदेशी बन ही गए। उस समय वाकई ये चढ़ाई सरल नहीं थी। अनेक पर्वतारोही इस पर चढ़ने के प्रयास में अपनी जान गंवा चुके थे। लेकिन गठीली देह के रदरफोर्ड ने 3776 मीटर ऊँचे शिखर तक की चढ़ाई मात्र आठ घंटों में पूरी कर ली और अगले तीन घंटों में वापस भी आ गए। उस दिन भाग्य वाकई उनके साथ था। उनके पहाड़ से नीचे उतरने के फ़ौरन बाद तूफ़ान शिजुओका के सागर तट पर आ पहुँचा था। एल्कॉक ने माउंट फूजी को एक ऐसी बंजर और पथरीली जगह बताया जो जो पृथ्वी का हिस्सा लगती ही नहीं। वे एक अच्छे चित्रकार भी थे और उनके बनाए चित्रों से यूरोप के लोगों ने इस पवित्र पर्वत को पहली बार देखा। रदरफोर्ड जापान में ब्रिटेन के पहले राजनयिक थे। वे जापान में तीन वर्षों तक रहने वाले पहले ब्रिटिश व्यक्ति भी थे। ब्रिटिश सरकार को भेजे अपने पत्रों में उन्होंने इस चढ़ाई के अनुभव लिखे हैं। एक बानगी सुनिए। चढ़ाई का आखिरी दौर सबसे कठिन था। लगातार बढ़ती थकान हम पर भारी पड़ रही थी। पैरों में होते दर्द और उखड़ती सांस के चलते हम बार बार रुक रहे थे। हमारे दल के कुछ लोग वापस लौटना चाह रहे थे, लेकिन हम तब तक चलते रहे जब तक कि शिखर पर नहीं पहुँच गए, जहाँ से हम ज्वालामुखी का मुँह यानी क्रेटर और दूर दूर के दृश्य देख पाए। Sir Rutherford Alcock. Mission possible. हमारे जीवन में भी ऐसे कई सारे पर्वत हैं जिन्हें हम अपने लिए वर्जित समझते हैं या ये मान लेते हैं कि उन पर चढ़ पाने की क्षमता हम में नहीं है। लेकिन जो कुहासा हमें शिखर के रास्ते को देखने से रोक रहा होता है, वो प्रायः हमारी आँख के लेंस पर छाया होता है। इसलिए ज़रूरी है कि शिखर की यात्रा आरंभ करने से पहले हम अपनी नज़रों पर पड़ी असंभावनाओं की इस धुंध को बिल्कुल वैसे ही पोंछ दें, जैसे जलवाष्प से धुंधले पड़े शीशे को पोंछकर पारदर्शक कर देते हैं। क्योंकि असंभव वास्तव में एक मानसिक अवरोध है। हमारी आँखों पर पड़ा हुआ एक भ्रामक मायावी पर्दा है। हम जीवन में बहुत सारी चीज़ों को बिना किसी वजह के अपने लिए असंभव मान लेते हैं। प्रायः बस इसलिए क्योंकि उनके बारे में सोचते ही हम असहज होने लगते हैं। एक अज्ञात भय से विमूढ़ होने लगते हैं। इस तरह हम मन ही मन अपने चारों तरफ़ नकली डर और गलत विश्वास की दीवारें खड़ी करते जाते हैं। और आखिरकार जब ये दीवारें गिरती हैं तो हमें विश्वास ही नहीं होता कि इन्हीं बेबुनियाद दीवारों ने हमें इतने दिनों से रोक रखा था। हमारे जीवन को भय, अक्षमता और कुंठा से भर रखा था।
संभव को असंभव से अलग करने वाली मानसिक रेखा बहुत पतली होती है और हमारे भीतर बैठे शेरपा का काम होता है इस रेखा को पार करने में हमारी सहायता एवं मार्गदर्शन करना। वॉल्ट डिज्नी कहा करते थे, असंभव को संभव कर दिखाने से अधिक आनंदप्रद काम कुछ नहीं होता। हमारे लिए ये एक मजेदार साप्ताहिक लक्ष्य हो सकता है कि हम एक हफ्ते में कम से कम एक बार कोई ऐसा काम करें जिसके लिए हम अपने आप को अक्षम मानते आए हैं। उदाहरण के लिए, जापानी या फारसी भाषा सीखना, किसी ऐसे खेल में भाग लेना जिसे हम बहुत कठिन समझते हों, सितार या वीणा बजाना, अनजान निर्जन क्षेत्र में यात्रा करना, या हम जहां रहते हैं वहां माउंट फूजी के सदृश जो भी है उस पर विजय प्राप्त करना। एक दोस्त का व्हाट्सएप नारा है, मिशन पॉसिबल। सब कुछ संभव है यदि हम इसमें विश्वास करने लगें। उन असंभव कामों को लिखें जो बाद में असंभव नहीं निकले। अपनी आंखों पर जमी संदेहों, पूर्वाग्रहों तथा छद्म असंभववाद की धुंध को साफ करने का एक बेहद प्रभावी उपाय है कि हम उन तथाकथित असंभव कामों को याद करें जो अंत में असंभव नहीं निकले। हम दोनों ने खुद ऐसा करके देखा है और जो नतीजे हमें मिले हैं वे इस प्रकार हैं। फ्रांसेस्क के तीन छद्म असंभव उद्यम। एक, तैरना सीखना। चौदह की उम्र तक पानी देखकर मेरे प्राण सूख जाते थे और मुझे पूरा विश्वास था कि मैं कभी किसी स्विमिंग पूल में डुबकी नहीं लगा पाऊंगा। कुछ समय लगा, लेकिन अंत में मैंने देखा कि मैं तैरने लगा थी पूरी कर पाना। स्कूल में मैं हर साल चार या पांच विषयों में फेल होता था। इसे देखते हुए ना तो मैंने, ना मेरे अध्यापकों ने और ना ही किसी और ने कभी सोचा था कि मैं हाई स्कूल भी पास कर पाऊंगा। कॉलेज तो बहुत दूर की बात थी। लेकिन जब मैंने अपने अंदर से उस पूर्वाग्रह को निकाल फेंका, तब मेरे लिए जर्मन भाषा में कॉलेज की डिग्री पूरी करना भी संभव हो गया। तीन, एक गर्लफ्रेंड बना सकना। तेईस या चौबीस की उम्र तक यह काम भी मुझे असंभव ही लगता रहा। जो कोई भी लड़की मुझे पसंद आती, वो मुझे ऐसी लगती थी मानो जन्नत से आई कोई हूर हो या परी लोक से आई कोई परी हो जिसे छू पाना भी मेरी पहुंच के बहुत बाहर हो। लेकिन जिस दिन मुझे समझ आया कि लड़कियां भी मेरी ही तरह इसी ग्रह की प्राणी हैं, उनके मन में भी वैसे ही भय हैं, संदेह हैं, इच्छाएं हैं जैसी कि मेरे मन में हैं, उसी दिन मेरी आंखों से असंभव का मुलम्मा उतर गया। हेक्टर के तीन छद्म असंभव उद्यम।
एक, सर्न में काम कर पाना। सामान्य जन के लिए लिखी गई विज्ञान की किताबें पढ़ते समय मैं सोचा करता था कि नासा और सर्न जैसी संस्थाओं में काम करने का मौका उन चुनिंदा लोगों को ही मिल पाता होगा जो असाधारण प्रतिभा के धनी हैं। लब्बोलुआब ये कि वहाँ काम कर पाना मेरे लिए एक असंभव सपना था। लेकिन 2004 में सर्न ने मेरी अर्जी स्वीकार कर ली और मेरा सपना साकार हो गया। दो, जापान की यात्रा करना। बचपन में जब मैं एटलस खोलता था तो जापान मुझे दुनिया में सबसे अधिक दूरस्थ लगता था। बहुत दूर बसी एक ऐसी अनोखी जगह जो मैं निश्चित ही कभी नहीं देख सकूँगा। लेकिन अब देखिए, अब मैं इस उगते सूरज के देश में बारह वर्षों से रह रहा हूँ। तीन, किताब का प्रकाशन। आइजैक आसिमोव उन लेखकों में से थे जिनका अपनी किशोरावस्था के दिनों में मैं दीवाना हुआ करता था। मैंने उनकी जीवनी पढ़ी थी और इस बात पर मुग्ध था कि उनकी 400 से अधिक किताबें प्रकाशित हो चुकी थी। उन दिनों आसिमोव की किताबों में उल्लिखित प्रकाशन उद्योग किसी और ही दुनिया की चीज़ लगती थी। और अब देखिए, हमारी किताब ikigai अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पढ़ी जा रही है। और इससे भी बड़ी बात यह कि यूएस में इसे पेंगुइन ने प्रकाशित किया है। वही पेंगुइन जिसने कभी आसिमोव की किताबें प्रकाशित की थीं। जीवन में जब भी कभी किसी काम को लेकर ऐसा लगे कि आप उस काम को नहीं कर सकते हैं, उस समय यह बहुत उपयोगी होगा कि आप उन चीज़ों को लिख डालें जिन्हें कभी आपने असंभव समझा था, लेकिन बाद में उन्हें कर पाने में सफल हुए थे। इस सूची में कभी-कभी कुछ मामूली लगने वाली बातें भी आएँगी, जैसे कि हमारी लिस्ट में आई हैं, लेकिन वे बातें भी संदेह एवं पूर्वाग्रहों की उन दीवारों को गिराने में मदद करेंगी जो आप और आपके आत्मविश्वास के बीच आड़े आ रही हैं। तीसरा स्टेशन, गंबरीमासु, जी जान लगा दूँगा। धैर्य और लगन की शक्ति। क्योटो की तरफ़ जाती हमारी बुलेट ट्रेन बेरोक टोक सहज गति से पटरियों पर उड़ती चली जा रही थी। ये संभव हो सका है उन इंजीनियरों के हज़ारों घंटों के अथक परिश्रम से, जिन्होंने इस साझा स्वप्न को साकार करने से पहले रुकने की नहीं सोची। अध्यवसाय या लगन जापानी मानसिकता की सर्वप्रमुख खूबियों में से एक है। लगन का अर्थ है विपरीत परिस्थितियों में भी, हर तरह की विघ्न बाधा आने पर भी अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रयास करते रहना।
जापानी कॉमिक्स या एनिमेशन शोज में प्रायः ऐसे चरित्र देखने को मिलते हैं जो बचपन में किसी विशेष प्रतिभा या कौशल के कोई लक्षण नहीं दर्शाते, बल्कि जिनमें कई सारी कमियां नजर आती हैं। फिर भी वे सभी बाधाओं पर विजय पाते हुए आगे बढ़ते चले जाते हैं। कैसे? क्योंकि वे अपने जीवन में किसी एक खास लक्ष्य को सामने रखते हुए आगे बढ़ते हैं, अपने ikigai के साथ एक लय होकर जीते हैं। यदि आप भी इस नीति पर अमल करें तो आपको भी जरूरी ज्ञान, अनुभव और आत्मविश्वास की प्राप्ति होगी और आप लगातार आत्मविकास का अनुभव करते हुए वो बन सकेंगे जो बन पाने की आपने कभी सोची थी। ये कोरी बात नहीं है, ये वास्तविकता है। इसे सहज ही प्राप्त किया जा सकता है और इसे पाने के लिए कॉमिक्स के सुपर हीरो की तरह की जन्मजात, दैव प्रदत्त अतिमानवीय शक्तियों की आवश्यकता नहीं है। न ही सुपर हीरो के समान क्रोध या लालसा या प्रतिशोध की भावना के बल पर चलने की जरूरत है। सीधे सरल लक्ष्य महान उपलब्धियों की राह दिखाते हैं। जापानी कॉमिक्स के नायकों की एक और विशेषता यह है कि उनके लक्ष्य सरल, स्पष्ट और निर्मल होते हैं। उनमें कुछ बहुत बड़ा कर देने की लालसा नहीं दिखती। सामान्यतः मांगा कहानियों का नायक एक अच्छा सुशी रसोइया बनना चाहता है या अपने प्रांत का सबसे अच्छा टीवी एंकर बनना चाहता है या फिर जमीन की खरीद फरोख्त करने वाला ब्रोकर बनना चाहता है। शिनकानसेन गर्ल्स नामक जापानी टीवी सीरियल तो बुलेट ट्रेन की परिचारिकाओं के जीवन पर आधारित है कि कैसे वे हमेशा अपने काम को और भी बेहतर ढंग से कर पाने की कोशिश में लगी रहती हैं, ताकि उनके ग्राहकों को और अधिक संतोषप्रद सेवा मिल सके। ये सीधे, सरल और स्पष्ट लक्ष्य हैं जिन्हें कोई भी अपना सकता है। लेकिन इन साधारण लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए भी यदि कोई जी जान से लगा रहे तो बड़ी बड़ी उपलब्धियां हासिल कर सकता है। लगन के साथ साथ जापानियों में एक और बेशकीमती गुण भी पाया जाता है, जिसे धैर्य कहते हैं। लेकिन इसका यह अर्थ नहीं कि कुछ प्राप्त करने के लिए वे किसी चमत्कार के घटने या दैवीय सहायता उपलब्ध होने की आशा में हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं। जी नहीं, वे पूरी लगन से अपना कर्म करते हैं और तब तक करते रहते हैं जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। यही धैर्य की सही परिभाषा है। चाहते हो जो कि पत्थर गर्म हो तो साल सौ तक तुम उस पर बैठे रहो। एक जापानी कहावत। अच्छे से अच्छा करना।
जापानियों की भाषा तथा रोजमर्रा की जिंदगी में प्रयोग की जाने वाली अभिव्यक्तियों में भी लगन का महत्व हर जगह देखने को मिलता है। अगर आप जापानी भाषा पढ़ेंगे तो पहले कुछ शब्द जो आप सीखेंगे उनमें से एक होगा गंबारीमासु। इसका अर्थ होता है अच्छे से अच्छा करना। इस शब्द के पहले दो संकेताक्षरों का अर्थ क्रमशः हठीला या अटल और फैलना या फैलाना होते हैं। दोनों को जोड़ने पर शब्द का अर्थ कुछ ऐसा होगा, अपने हठ या उद्देश्य को जितना फैला सको फैलाओ। जापानी उक्ति गंबत्ते कुदसई के केंद्र में गंबारी मासु ही है। सामान्यतः गंबत्ते कुदसई से तात्पर्य होता है जितना अच्छा कर सकते हो करो, लेकिन यदि हम इसका शब्दशः अनुवाद करें तो वो इस प्रकार होगा, दृढ़ निश्चयी बनो और जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए तब तक डटे रहो। खेल के मैदान में एक दूसरे को प्रोत्साहित करने के लिए खिलाड़ी प्रायः ये उक्ति कहते सुने जाते हैं। इसी तरह व्यापार जगत में भी जब कंपनियों के समक्ष नई चुनौतियां प्रस्तुत होती हैं, तब वे एक दूसरे का मनोबल बढ़ाने के लिए इस उक्ति को प्रयोग में लाते हैं। गंबरीमासु का मूल मंत्र है, जब तक काम पूरा ना हो रुकना नहीं। सौ वर्षों की योजना। एक नई बुलेट ट्रेन जो 2027 तक चलने लगेगी, टोक्यो से 286 किलोमीटर दूर नागोया की दूरी 40 मिनटों से कम में तय कर लेगी। सन 2027 में इसे नागोया तक ले जाने के लिए तो सभी बिंदुओं पर पूरे विस्तार से योजना बन ही गई है। साथ में ये योजना भी तैयार है कि नागोया के बाद यही चुंबकीय उत्थान प्रणाली सन 2045 तक ओसाका तक पहुंच जाएगी। इसकी गणना भी कर ली गई है कि 2120 तक इस नई तकनीक में किए गए निवेश से जापान सरकार और जापान रेलवे को लाभांश मिलने लगेंगे, यानी कि 100 वर्षों से अधिक की योजना। अपनी व्यक्तिगत बुलेट ट्रेन को पूरी रफ्तार से दौड़ाना शुरू करने से पहले हमें यह स्पष्ट पता होना चाहिए कि हमारा गंतव्य स्टेशन कौन सा है और रास्ते में किन स्टेशनों पर हम रुकना चाहेंगे। लगन तथा गंबारी मासू से संचालित शिनकानसेन प्रभाव को इस सूत्र से व्यक्त किया जा सकता है, बिना कर्म के धैर्य है आलस जो निष्क्रिय बनाए, धैर्य अगर हो साथ लगन के सदा लक्ष्य की प्राप्ति कराए। करत करत अभ्यास के।
स्वीडिश मनोविज्ञानी एंडर्स एरिक्सन ने रॉबर्ट पूल के साथ मिलकर एक बहुचर्चित किताब लिखी है। Peak, secrets from the new science of expertise. वे कहते हैं कि होमोसेपियंस अर्थात जानकार मनुष्य का नाम असल में होना चाहिए होमो एक्सर्सन्स अर्थात अभ्यास करने वाला मनुष्य, क्योंकि सभी प्राणियों में बस मनुष्य ही है जो ये समझता है कि अभ्यास करते रहने से उन्नति या प्रगति संभव है। लेकिन हर तरह के अभ्यास से प्रगति नहीं होती। एरिक्सन ने अभ्यास को दो वर्गों में विभाजित किया है। क, अनियोजित अभ्यास। ये वैसे अभ्यास हुए जिनमें बिना सोचे किसी काम में समय दिया जाए। चाहे कितने भी घंटे आप किसी काम के लिए समर्पित करें, यदि आप उसे गलत ढंग से करेंगे या अकुशलता से करेंगे तो उस काम में आपकी प्रगति आपकी आशा के अनुरूप नहीं होगी। ख, सुनियोजित अभ्यास। ऐसे अभ्यास लक्ष्य तक पहुँचने के लिए एक सुनियोजित योजना के अनुसार किए जाते हैं। एरिक्सन ने ऐसे अभ्यास के लिए तीन मार्गदर्शी सिद्धांत दिए हैं। पहला, लक्ष्य भली भांति निर्धारित कर लें। इससे आप जान सकेंगे कि आपको किस दिशा में कौन से कदम उठाने हैं। दूसरा, अपना पूरा ध्यान इसी लक्ष्य पर केंद्रित करें। इससे आप हालात बदलते रहने पर भी विषय से बिना भटके अपने अभ्यास को बदलती परिस्थितियों के अनुकूल रख सकेंगे। तीसरा, दूसरों से अपने अभ्यास पर उनके मंतव्य मांगते रहें। उनकी प्रतिपुष्टि बताएगी कि आप सही रास्ते पर हैं या आपको अपने अभ्यास में कुछ ऊपर नीचे करने की जरूरत है। नोट, इसका विस्तृत विवरण अध्याय पांच में वर्णित शीर्षक प्रतिपुष्टि, दूसरे हमें किस तरह देखते हैं में है। इस शीर्षक के तहत आप प्रभावशाली ढंग से प्रतिपुष्टि प्राप्त करने की तकनीकें सीखेंगे। दस हजार घंटों का नियम। एरिक्सन के इस शोध से प्रेरित होकर करीब दस वर्ष पहले ब्रिटिश पत्रकार मैल्कम ग्लैडवेल ने आउटलायर्स नामक एक किताब लिखी, जिसमें उन्होंने ये सवाल उठाया है कि बस कुछ ही लोग क्यों सफल हो पाते हैं। बेशक किसी की भी सफलता के पीछे आनुवांशिकता, पारिवारिक स्थिति और शिक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है, परंतु ग्लैडवेल कहते हैं कि इन चीजों के अलावा सफल होने के लिए दस हजार घंटों का अभ्यास अनिवार्य है।
अपनी बात के समर्थन में वे दो दृष्टांत देते हैं, जहाँ अत्यंत प्रभावशाली लोग भी दस हज़ार घंटों के समर्पित अभ्यास के बाद ही खिल सके। पहला, मोज़ार्ट। यद्यपि वे सात की उम्र से ही संगीत रचने लगे थे और अपनी किशोरावस्था में उन्होंने कुछ उल्लेखनीय काम कर दिखाया था, तथापि अपनी महान रचनाओं का सृजन वे 21 की उम्र के बाद ही कर सके। तब जब संगीत रचने, अभ्यास करने और संगीत सभाओं में प्रदर्शन के उनके अभ्यास के दस हज़ार घंटे पूरे हो गए थे। दूसरा, बीटल्स। उन्हें भी नाम कमा पाने में दस हज़ार घंटों के अभ्यास की ज़रूरत पड़ी थी। इस अभ्यास में उनके हैमबर्ग के वे दिन भी शामिल हैं, जहाँ अगस्त 1960 से दिसंबर उन्नीस सौ बासठ तक चार क्लबों में नियमित रूप से परफॉर्म करके वे अपनी कला को मांझते रहे थे। इसके बाद जब वे इंग्लैंड लौटे तो सफल होने के लिए पूरी तरह तैयार थे। हम वही हैं जो हम बार बार करते हैं। अरस्तु। किसी नई चीज़ की कल्पना करें जिसे आप सीखना चाहेंगे। इसके लिए आप कितना समय देंगे, ये तय करने के पहले हम ग्लैडवेल के बनाए उस चार्ट को समझते हैं, जिसमें उन्होंने ये बताया है कि किसी भी काम को कितना समय देकर उसमें किस स्तर की प्रवीणता की आशा की जा सकती है। पहला, एक घंटा। एक घंटे में हम विषय का बस परिचय प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा, दस घंटे। दस घंटों में हमें उस विषय की मुख्य मुख्य अवधारणाओं का एक स्थूल अनुमान मिलेगा। तीसरा, सौ घंटे। सौ घंटों में हम माध्यमिक स्तर तक पहुँच जाएँगे। चौथा, एक हज़ार घंटे। एक हज़ार घंटों में हम उस विषय के विशेषज्ञ बन जाएँगे। पांचवा, विषय का गुरु कहला सकने के लिए हमें दस हज़ार घंटे लगेंगे। अंतिम स्थिति, यानी दस हज़ार घंटों का अभ्यास, उत्कृष्टता या महारत की है। न्यूरोसाइंटिस्ट डैनियल लेविटन के अनुसार यही वो समय है जो मानव मस्तिष्क को किसी भी मानवीय गतिविधि में उत्कृष्टता या महारत प्राप्त करने में लगता है। यद्यपि प्रिंसटन विश्वविद्यालय में किए गए एक अन्य शोध में यह पाया गया कि दस हज़ार घंटों का कठोर अभ्यास भी सफलता नहीं दिला सकता, यदि हम महारत प्राप्त करने के साथ साथ अवसर पहचान पाने की क्षमता विकसित ना करें। यदि हैमबर्ग से वापस आकर बीटल्स नाम और धन कमाने की न सोचकर अपने घर के तलघरे में बैठे खाली अभ्यास ही करते रहते तो शायद लोग उनके नाम और काम से कभी परिचित नहीं हो पाते। सौभाग्य से बीटल्स ने अपने दस हज़ार घंटों के अभ्यास का सदुपयोग किया।
आपके दस हज़ार घंटों की योजना। यदि आपके अंदर भी कोई ऐसी अदम्य चाह, कोई ऐसा जुनून है जो आपको लगातार अपनी ओर खींच रहा है, आपका ikigai जिसे आप अपना जीवन समर्पित करना चाहते हैं, तो आप इस दस हज़ार घंटों के नियम का अनुपालन करते हुए उसमें महारत यानी मास्टरी हासिल कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए प्रतिबद्धता चाहिए और एक योजना भी। लगन यानी गंबारी मासू तो ज़रूरी है ही, पर पहले आपको यह ज़रूर तय कर लेना चाहिए कि आप अपने इस जुनून को पूरा करने के लिए कितने महारत हासिल करने के लिए पूरा त्याग और समर्पण आवश्यक है। और ऐसा तभी संभव हो सकता है जबकि आपका जुनून ही आपका पेशा हो। लेकिन अगर ऐसा नहीं भी है, तब भी आप अपने इस जुनून को किसी कला का अभ्यास या कोई खेल या किसी विषय का अध्ययन खुशी खुशी जीवन पर्यंत जी सकते हैं। सवाल बस इतना है कि वो कौन सी चाह है, कौन सा जुनून है, कौन सा ikigai है जो मुझे अपना पूरा जीवन उसे समर्पित करने के लिए प्रेरित कर सकता है। यदि आप अब भी इस प्रश्न का उत्तर न दे पा रहे हों, तो विख्यात मनोविज्ञानी और न्यूरोलॉजिस्ट विक्टर फ्रैंकल की इस उक्ति पर विचार करें। यदि आप नहीं जानते कि जीवन में आपका लक्ष्य क्या है, तो आपका वर्तमान लक्ष्य बिल्कुल स्पष्ट है, अपने जीवन लक्ष्य की खोज। चौथा स्टेशन, नई आदतें। 21 दिनों में अपना जीवन बदलें। हम एक मिनट के लिए खिड़की से बाहर देखना छोड़कर आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को ध्यान से देखते हैं। वे कौन सी आदतें हैं जो आपके जीवन पर हावी हैं? वे कौन सी आदतें हैं जो आपको आपके लक्ष्य के निकट ले जाती हैं और आपको खुशी देती हैं? वे कौन सी आदतें हैं जो आपको नुकसान पहुंचाती हैं और आपकी ऊर्जा सोख लेती हैं? ऐसा कहा जाता है कि आदतें मनुष्य को गति हैं, और ये सच भी है। आदतें हमारे जीवित रह पाने के लिए ज़रूरी हैं, क्योंकि वे हमें एक ही काम के लिए बार बार चेतन मस्तिष्क के स्तर पर सोचने व निर्णय लेने की परेशानी से बचाती हैं। इससे हमारा जीवन सरल हो जाता है और हमारा बहुत सारा समय व श्रम बच जाता है। यदि हमें दिन भर में किए जाने वाले हर छोटे बड़े काम को करने के लिए अपने चेतन मस्तिष्क का उपयोग करना पड़े, तो हम इतने थक जाएँगे कि जी नहीं सकेंगे।
बार बार दोहराने से मिलने वाली खुशी। मिलन कुंदेरा ने अपने उपन्यास अनबेरेबल लाइटनेस ऑफ़ बीइंग में लिखा है कि खुशी असल में दोहराव की इच्छा है और इस बात की सच्चाई हमारे द्वारा हर दिन पहने जाने वाले कपड़ों के चुनाव जैसी मामूली बात में भी झलकती है। फेसबुक के युवा संस्थापक मार्क जकरबर्ग जब पहली बार जनता के सामने आए थे, तब से अब तक उन्होंने अपनी वेशभूषा में कुछ भी नहीं बदला है। वे आज भी वही ग्रे रंग की कमीज, वही डार्क ग्रे स्वेटर और वैसे ही पैंट्स व जूते पहनते हैं। वो कहते हैं, मैं अपने जीवन को जितना हो सके उतना सरल रखना चाहता हूँ, ताकि मुझे उन निर्णयों में समय व श्रम बर्बाद ना करना पड़े जिनका मेरे समुदाय यानी फेसबुक से कोई लेना देना नहीं है। ये जीवन को सरल बनाए रखने का जैन तरीका है। मार्क शायद स्टीव जॉब्स से प्रेरित हुए हों, जो बरसों बरस एक ही जैसी वेशभूषा में नज़र आते रहे थे। बंद गले का काला स्वेटर, जीन्स और सफ़ेद स्नीकर जूते। जब जॉब्स के जीवनी लेखक वॉल्टर आइजैक्सन ने उनके हमेशा एक ही तरह की पोशाक में रहने का कारण पूछा तो स्टीव ने बताया कि सोनी तथा अन्य कई नामी गिरामी कंपनियों के कर्मचारियों के लिए गणवेश डिज़ाइन करने वाले इसे मियाके उनके मित्र थे और उन्होंने उनसे इसरार किया था कि वो एप्पल के कर्मचारियों के लिए भी गणवेश तैयार करें। यद्यपि एप्पल के कर्मचारियों ने इस पर कोई प्रत्यक्ष आपत्ति नहीं जताई थी, परंतु फिर भी स्टीव ने सोचा कि यदि वे गणवेश के इस नियम को स्वयं पर भी लागू करें तो किसी भी कर्मचारी को इसे अपनाने में हिचक नहीं होगी। साथ ही ये उनकी व्यस्त दिनचर्या के हिसाब से भी माकूल होगा और उनकी एक विशिष्ट पहचान भी स्थापित हो जाएगी। यही सब सोचकर उन्होंने मियाके से अपने लिए वो वेशभूषा तैयार करवाई थी। डिज़ाइन तय हो जाने पर स्टीव ने बिना किसी हिचकिचाहट के मियाके को सौ काले स्वेटर बनाने के ऑर्डर दिए। मियाके ने चकित होकर पूछा कि इतने क्यों चाहिए? इस पर एप्पल के सीईओ का जवाब था, अब मुझे हमेशा यही पहनना है तो सौ ले लेने तक मुझे मरते दम तक दोबारा खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमेशा एक ही जैसे कपड़े पहनने वालों के गुट में एक और प्रसिद्ध अमेरिकी हैं, बराक ओबामा। हालाँकि वो उपर्युक्त दो महाशयों जितनी अति नहीं करते, परंतु तब भी आप उन्हें प्रायः ग्रे या नीले रंग के सूट ही पहने हुए पाएँगे। जब किसी ने उनसे कल्पना शक्ति की इस कमी को लेकर सवाल किया तो ओबामा का जवाब था, चूँकि मुझे हर रोज ढेर सारे महत्वपूर्ण विषयों पर सोचना व निर्णय लेना होता है, इसलिए मैं हर दिन खाने पहनने जैसी मामूली बातों पर माथापच्ची करके अपना समय व श्रम बर्बाद नहीं करना चाहता हूँ। रोज़मर्रा के वायरस।
जीवन को आसान बनाने वाली आदतों का दोहराव हमें सुकून और खुशी देता है, लेकिन साथ में कुछ बुरी आदतें भी होती हैं जो हमारे मन रूपी प्रोग्राम में उसी तरह घर बनाकर बैठी होती हैं जिस तरह कंप्यूटर में वायरस घुस जाता है। और यदि हम सजग रहकर सप्रयास इन्हें निष्कासित यानी डीप्रोग्राम न करें तो ये हमारे तन मन को वैसा ही नुकसान पहुंचाती हैं जैसा कोई वायरस कंप्यूटर प्रणाली में करता है। बुरी आदतें अगर हमारी जिंदगी की गाड़ी को संचालित करने लगें तो इसका पटरी से उतरना तय है। वहीं अगर हम उन्हें अच्छी आदतों से बदल पाएं तो हमारे सपनों की तरफ जाती ट्रेन की रफ्तार बढ़ जाती है और मानसिक रूप से हम इत्मीनान महसूस करने लगते हैं, जिससे हमारी रचनात्मकता बढ़ जाती है। यदि हमारे मानस में यह स्पष्ट हो कि हमें क्या करना है तो प्रगति निश्चित है। उदाहरण के लिए, उपन्यासकार हारुकी मुराकामी हर रोज सुबह चार बजे उठकर लिखने बैठ जाते हैं और पांच छह घंटे लगातार लिखते रहते हैं। नौ या दस बजे वो लिखना बंद करके दौड़ने या तैरने के लिए निकल जाते हैं। बाकी पूरा दिन वो टहलते हैं, पढ़ते हैं या संगीत का आनंद लेते हैं, जिस दिन जैसा मन किया। 21 दिनों का नियम। न्यूयॉर्क टाइम्स के पत्रकार चार्ल्स डुइग की आदतों के बारे में जानने समझने की रुचि उस समय जगी जब उन्होंने गौर किया कि रोज दोपहर तीन बजे उन्हें चॉकलेट केक के एक बड़े टुकड़े की जबरदस्त तलब होती थी। रोज उस समय उन्हें चॉकलेट केक चाहिए ही होता था, चाहे उन्होंने लंच में कितना ही भारी खाना क्यों ना खा रखा हो। ऊपर से वो मोटापे की समस्या भी झेल रहे थे। निश्चित ही तीन बजे वे भूखे नहीं होते थे, तो फिर उस समय केक खाने की ये जबरदस्त तलब कहां से आती थी? उनके शब्दों में, हमारी आदतें हमारे अवचेतन में रहते हुए अदृश्य रूप से ऐसे निर्णय लेती रहती हैं जो हमारे दैनिक जीवन को तरह-तरह से प्रभावित करते हैं। चार्ल्स ने ये जानने के लिए कि उनकी इस तलब की वजह क्या थी और इससे कैसे उबरा जा सकता था, अच्छी खासी रिसर्च शुरू कर दी। इस क्रम में उन्होंने बहुत सारे ऐसे लोगों के बारे में पढ़ा जो अपनी पुरानी आदतें छोड़ने में सफल हुए थे। चार्ल्स ने इन सभी संदर्भों की जांच की, सत्यापन किया और तब वे इस निष्कर्ष पर नई स्वस्थ आदत का हमें 21 दिनों तक अभ्यास करना पड़ता है, तब जाकर कहीं वो आदत पक्की हो पाती है। किसी भी नई आदत को अपनाने के लिए शुरू-शुरू में हमें मेहनत करनी पड़ती है, किंतु लगातार 21 दिनों तक दोहराते रहने के बाद वो नई आदत हमारा स्वभाव बन जाती है, एक स्वचालित ढर्रा बन जाती है। फिर उसके लिए हमें चेतन मस्तिष्क के स्तर पर प्रयास नहीं करने पड़ते।
अपने मस्तिष्क को रीप्रोग्राम करने की दिशा में पहला कदम होता है उन आदतों को पहचानना जो हमें अहितकर काम करने के लिए बाध्य कर रही हैं। जैसे अपने खुद के मामले में डुइग ने देखा कि कैसे रोज दोपहर के तीन बजते बजते वे बुरी तरह थका हुआ महसूस करने लगते थे और फिर उस थकान को हटाने के लिए वे ऑफ़िस के उन नई सुखदायक चीज़ों के साथ प्रयोग करना जो हम में नई आदत डाल सकें। चार्ल्स ने जब गहराई से पड़ताल की तो उन्हें समझ आया कि वास्तव में उन्हें जिस चीज़ की तलब होती थी, वो थी अपनी व्यस्तताओं से कुछ देर का ब्रेक लेने की। और उनके अवचेतन ने कैफ़े में जाकर चॉकलेट केक खाने को इस ब्रेक के बहाने के तौर पर अपना लिया था। एक बार ये समझ लेने के बाद चार्ल्स ने चॉकलेट केक की बजाय एक दूसरी ऐसी चीज़ खोजी जो उनके लिए उतनी ही सुखदायक व मज़ेदार तो थी, परंतु नुकसानदायक नहीं थी। अब वे रोज अपनी व्यस्तताओं के बीच बीच में दस मिनट के लिए अपने किसी सहकर्मी के साथ गपशप करने पहुँच जाते हैं। इस तरह उन्होंने काम से ब्रेक लेने का एक ऐसा उपाय ढूंढ ही लिया जो उनके मोटापे को ना बढ़ाए। अगले 21 दिनों तक चॉकलेट केक की जगह इस नई आदत को अपनाने के लिए डुइग ने अलार्म लगाना शुरू किया। उस समय के लिए जब उनके अवचेतन में चॉकलेट केक खाने की तलब उठती थी। ये अलार्म इस बात का इशारा होता था कि अपनी डेस्क छोड़कर किसी दोस्त के साथ 10 मिनट मन बहलाने का समय हो गया है। अगर कभी उस समय उनके किसी दोस्त को फुर्सत नहीं होती तो चार्ल्स 10 मिनट के लिए टहलने निकल जाते। अनेक शोध अध्ययनों में देखा गया है कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, यानी कि सुबह उठने से लेकर रात को सो जाने तक, हम जो भी काम या निर्णय करते हैं, उनमें से तकरीबन 40 प्रतिशत काम या निर्णय आदतन होते हैं। मतलब ये काम या निर्णय हमारा चेतन मन नहीं, अपितु अवचेतन मन करता है। इन कामों को करते समय हम ऑटो पायलट मोड पर होते हैं। ये ऐसे काम नहीं होते जिन्हें करने के लिए हम कोशिश करते हों। यदि हम इन आदतन किए जाने वाले कामों व निर्णयों में से उन्हें पहचान लें जो हमें नुकसान पहुंचाते हैं और पहचान कर उन्हें किसी सकारात्मक काम या निर्णय की आदत से बदल दें और फिर इस नई आदत को अपनाने के लिए 21 दिनों तक सचेष्ट रहें तो हमारे जीवन में चमत्कार घटित हो जाएगा। नई आदत कैसे अपनाएँ? हमारा ये अभ्यास चार्ल्स डुइग की तकनीकों पर आधारित है। इसका उद्देश्य है अपनी नुकसानदेह आदतों को धो पोंछ कर हटा देना और लक्ष्य की दिशा में बढ़ने की अपनी गति को तेज करना।
आदतों की और गहरी समझ के लिए तथा ये जानने के लिए कि हम कैसे खुद को अच्छी आदतें अपनाने के लिए तैयार कर सकते हैं, हम कहेंगे कि आप चार्ल्स डुइग की किताब the power of habits, why we do what we do in life and business जरूर पढ़ें। चलिए अब इस अभ्यास को करके देखते हैं। पहला कदम, ये पता करना कि जिस बुरी आदत को बदलना है वो कब और कैसे सक्रिय होती है। कौन सी बुरी आदत है, ये कब सक्रिय होती है, कहां होती है, उस समय कौन लोग साथ रहते हैं, उस समय आपके अंदर कैसी भावनाएं उठती हैं। दूसरा कदम, आदत से मिलने वाले सुख या आनंद की पहचान करना। इस बुरी आदत से क्या सुख या आनंद मिलता है, किस स्वस्थ आदत से उसे बदला जा सकता है कि वही सुख या आनंद मिले। उदाहरण के लिए, यदि हमें शाम के समय में कुछ मीठा खाने की आदत है तो हम मिठाई को गाजर या मेवे से बदल सकते हैं। यदि फिर भी संतोष न मिले तो हम टहलने के लिए बाहर निकल सकते हैं। संभव है कि मिठाई खाने की तलब के मूल में हमारी ऊब या चिंता हो। सही रिप्लेसमेंट चुनने का एक ही तरीका है कि तरह-तरह के विकल्प आजमा कर देखे जाएं, तब तक जब तक कोई ऐसी चीज ना मिल जाए जो उतना ही संतोष दे और कोई नुकसान भी ना पहुंचाए। तीसरा कदम, नई दिनचर्या बनाना। बनी बनाई दिनचर्या को अचानक बदलना बहुत कठिन होता है। इसलिए यह जरूरी है कि हम पहले दूसरे कदम के तहत सुख या आनंद के अन्य ऐसे विकल्प की पहचान करें जो आपको अपनी आदत में बदलाव लाने के लिए प्रेरित कर सके। एक बार जब हमने पहले कदम के तहत ये जान लिया कि वो नुकसानदायक आदत कहां और कैसे प्रकट होती है, और दूसरे कदम के तहत सुख या आनंद का वो विकल्प भी तलाश लिया जो उसे नई सकारात्मक आदत से बदलने पर प्राप्त होगा, तब फिर हम इस तीसरे कदम के तहत एक ऐसी दिनचर्या निर्धारित करने के योग्य हो जाते हैं जो हमें पुरानी नुकसानदायक आदत से छुटकारा पाने में सहायता करेगी। जब मुझे मन करेगा कि तब मैं ऐसा करूंगा, क्योंकि इससे मुझे मिलेगा। उदाहरण के लिए, जब शाम के पांच बजे मैं घर पर अकेला बैठा ऊब महसूस कर रहा होऊंगा और उस ऊब को भगाने की नीयत से मेरा केक खाने का मन करेगा, तब मैं उसके बदले बाहर टहलने निकल जाऊंगा, क्योंकि इससे मुझे नई ऊर्जा मिलेगी और मैं ये सोच सोचकर खुश हो सकूंगा कि लौट कर आने पर एक कप गर्मा-गर्म चाय के साथ एक दिलचस्प पुस्तक पढ़ने का आनंद मेरा इंतजार कर रहा है।
पांचवा स्टेशन, प्रतिपुष्टि, फीडबैक। दूसरों की नजर में हम। चाहे हम ट्रेन में सुधार लाने की कोशिश कर रहे हों या फिर चांद पर रॉकेट भेज रहे हों, लगातार फीडबैक लेते रहना इंजीनियरिंग के मूलभूत सिद्धांतों में से एक है। फीडबैक उस दर्पण के समान है जो दूसरे लोग हमें ये बताते हुए दिखाते हैं कि देखो तुम्हारी कितनी प्रगति हुई है। फीडबैक लेने का वैज्ञानिक तरीका वस्तुतः प्रयास, त्रुटि, पुनः प्रयास के सिद्धांत पर आधारित है। अर्थात एक कोशिश करने के बाद उसके नतीजे देखकर फिर नई कोशिश करना। जैसे एडिसन जब बिजली का बल्ब बना रहे थे, तब वे अलग-अलग चीजों से बने तार बारी-बारी से लगाकर देख रहे थे और तब तक देखते रहे जब तक मनपसंद ढंग से काम करने वाला तार उन्हें नहीं मिला। यही हमें करना है। तब तक तरह-तरह की कोशिशें करते रहना है जब तक कि अपेक्षित सफलता नहीं मिल जाती। फीडबैक का यह तरीका हम अपने जीवन के हर क्षेत्र में अपना सकते हैं। इसकी मदद से हम समय-समय पर अपने जीवन के विभिन्न पहलुओं, मसलन रिश्ते नाते, काम धंधा, रुपया पैसा, मान प्रतिष्ठा इत्यादि की समीक्षा कर सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए कि हम एक-एक करके सभी आयामों में अपने प्रदर्शन को जांचें परखें और फिर संतुष्टि के स्तर के अनुसार उन्हें एक से दस के पैमाने पर अंक दें। जिन क्षेत्रों में कम अंक दिखें, उनमें हमें सुधार लाना पड़ेगा और ये सुधार आदतों में बदलाव से ही आ सकेगा, जैसा कि हमने पिछले अध्याय में सुना था। अपने बारे में नकारात्मक फीडबैक मांगें। लोगों ने जब एलॉन मस्क, जिनके नवाचार के प्रति जुनून की चर्चा हम पहले कर चुके हैं, से उनकी सफलता का राज पूछा, तो मस्क का सीधा जवाब था, अपने बारे में दूसरों के विचारों पर ध्यान दें, खासतौर पर अपने मित्रों और परिवार वालों के नकारात्मक विचारों पर। बिना मांगे सलाह न दें, कभी नहीं। जब हम किसी के जीवन में ऐसा कुछ देखते हैं जो ठीक से काम नहीं कर रहा हो, तो प्रायः हम उस पर अपनी राय व्यक्त कर बैठते हैं, भले ही हमसे पूछा ना गया हो। ज्यादातर मामलों में ऐसा करके हम सामने वाले का तनाव और बढ़ा देते हैं, क्योंकि उसे इस बिन मांगी सलाह की आवश्यकता थी ही नहीं। और तो और इस बिन मांगी सलाह को सामने वाला कटु आलोचना भी समझ सकता है और तब वो अपने को सही साबित करने में लग जाएगा, जिससे मनमुटाव बढ़ने की संभावना है।
करीब सौ साल पहले डेल कार्नेगी ने कहा था कि शायद ही कोई आलोचना का कभी स्वागत करता है, क्योंकि आलोचना उसके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाती है। कार्नेगी के अनुसार आलोचना जब हम किसी के ऐसे काम की चर्चा करते हैं जिसे वो अच्छी तरह करता हो तो इससे वो दूसरे क्षेत्रों में भी सुधार के लिए प्रेरित होता है। लेकिन यदि कभी आलोचना आवश्यक हो ही जाए, खासकर वहाँ जहाँ हम पर किसी के प्रदर्शन को सुधारने की ज़िम्मेदारी हो, जैसे कि बॉस के लिए उसके अधीनस्थ कर्मचारी, शिक्षक के लिए उसके छात्र या माता-पिता के लिए उनके बच्चे, उस स्थिति में भी नकारात्मक टिप्पणी देने के पहले सामने वाले के किसी और काम की प्रशंसा करके उसे यह विश्वास दिलाना चाहिए कि आप उसे पसंद करते हैं और उसके काम की इज़्ज़त करते हैं। अनेक शोध अध्ययनों में यह पाया गया है कि व्यक्तिगत या पेशेवर संबंधों में आलोचना की तुलना में प्रशंसा पाँच गुना अधिक असरदार रहती है। किसी को अपने विचार सही सही बता पाना या किसी के अपने बारे में बताए विचारों को सही तरीके से ले पाना, ये दोनों कठिन काम है, क्योंकि हमारी भावनाएँ आड़े आ जाती हैं। आलोचना सुनने पर हमारी स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है उससे दूर भागने की। उसे स्वीकार कर पाना हमारे लिए कठिन होता है। दूसरे जो कह रहे हैं, उस पर सोचने समझने का समय बहुत कम लोगों के पास रहता है। बेशक कुछ आलोचनाएँ ईर्ष्या जनित या दुर्भावना से भरी हो सकती हैं। लेकिन जब अनेक व्यक्ति हमारे आचरण के किसी पक्ष पर एक जैसी टिप्पणियाँ करने लगें, तो यह उचित होगा कि हम शांत मन से उस पर सोचें और ज़रूरी बदलाव लाने की कोशिश करें। यदि हम अपने क्षेत्र में तेज़ी से आगे बढ़ना चाहते हैं तो अपने काम एवं व्यवहार की कमियों के संदर्भ में दूसरों से फीडबैक लेते रहना बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। लेकिन ये हमें सही व्यक्तियों से मांगना है, उन लोगों से जो सच सच बताएँ और जिन्हें हमारी झूठी तारीफ़ करने की कोई ज़रूरत ना हो। उपयोगी फीडबैक पाने का सही तरीका है विशिष्ट प्रश्न पूछना। यदि आप पूछेंगे, मेरी नई फ़ोटो प्रदर्शनी आपको कैसी लगी? तो निश्चित रूप से आपको कुछ रटे रटाए से, अर्थहीन से उत्तर मिलेंगे, जैसे कि आपके फ़ोटो मुझे अच्छे लगते हैं या फिर बहुत सुंदर। ऐसे उत्तरों में आपके सीखने के लिए कुछ नहीं होगा। आम प्रश्नों के आम उत्तर ही मिलते हैं। लेकिन यदि आप एक विशिष्ट प्रश्न पूछें, मसलन प्रदर्शनी के 20 छायाचित्रों में से आपको सबसे भावहीन, सबसे अनाकर्षक कौन सा लगा, तब आपको एकदम सटीक उत्तर मिलेंगे और आप जान पाएँगे कि अगली बार आपको अपने काम में क्या सुधार लाना है। खासतौर पर तब जब आप लोगों से ये प्रतिप्रश्न भी करें कि उन्हें अमुक छायाचित्र भावहीन एवं अनाकर्षक क्यों लगे।
इन उत्तरों को ध्यान से सुनें। इनमें आपकी तरक्की के महत्वपूर्ण सूत्र छुपे होते हैं। सही फीडबैक से हम अपने ikigai को जल्द पा सकते हैं। बिना दूसरों के विचार जाने हम हर दिन एक नई दिशा में निकल जाएँगे और संभावनाओं के महासमुद्र में भटकते रहेंगे। नैतिकता का एक सुनहरा नियम। एक क्षण के लिए सोचें कि आप क्या अधिक पसंद करेंगे, अकारण नाहक प्रशंसा पाना या उचित व लायक प्रशंसा भी न पाना। नसीम निकोलस तालेब। आगे कुछ सूत्र हैं जिनकी मदद से आपको वैसे फीडबैक मिल सकेंगे जो आपके जीवन में सुधार लाएँगे और आपको अपने लक्ष्य के निकट ले जाएँगे। उनसे पूछिए जिन्हें आप सराहते हो और जो संबद्ध विषय पर आपसे अधिक जानते हो। उनकी आलोचना को अनसुना कीजिए जिन्हें आप जानते न हो और जिनका विषय ज्ञान आपसे कम हो। अपना व्यवहार ऐसा रखिए कि जो आपको फीडबैक दे वो अपने आप को सम्मानित होता समझे। उसकी बात को स्वीकार कीजिए और उस पर अपना विश्वास जताइए। अपने किए किसी काम पर विशिष्ट फीडबैक पाने के लिए आप ये तीन प्रश्न कर सकते हैं। पहला, मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगेगा यदि आप स्पष्ट बताएँ कि इसमें क्या आपको सबसे कम अच्छा लगा या तनिक भी अच्छा नहीं लगा। दूसरा, आपको सबसे अधिक पसंद क्या आया? तीसरा, क्यों आया? यदि वे ठीक-ठीक नहीं बताते कि क्यों उन्हें कोई चीज पसंद आई, तो उनके कहे को भूलना ही बेहतर है, क्योंकि वैसे फीडबैक बहुत उपयोगी नहीं होते। छोकशु मंत्र, छोड़ना, करते रहना, शुरू करना। ब्रायम यंग विश्वविद्यालय के प्रोफेसर फिल डैनियल्स के अनुसार किसी से फीडबैक मांगने में ये तीन प्रश्न बहुत उपयोगी सिद्ध होते हैं। इन प्रश्नों को पूछने का ध्येय है निष्पक्ष और निर्भीक उत्तर पाना। इनमें से पहला प्रश्न थोड़ा गूढ़ है, क्योंकि इसके माध्यम से आप सीधे-सीधे न पूछकर अप्रत्यक्ष ढंग से पूछ रहे हैं कि आप में या आपके काम में क्या गलत है। पहला, मैं क्या करना छोड़ दूँ? दूसरा, क्या करता रहूँ? तीसरा, क्या करना शुरू करूँ? इन तीन प्रश्नों के बदले मिलने वाले उत्तरों से आप जो जानेंगे उससे आपके जीवन के सभी क्षेत्रों, काम धंधा, रिश्ते नाते, कला, व्यापार इत्यादि में तेजी से सुधार आएगा। खुद को सुधारने का सबसे छोटा रास्ता है नेगेटिव फीडबैक पर ध्यान देना।
छठा स्टेशन, सेम्पाई। जिंदगी में एकाध दो उस्ताद भी चाहिए। जैसे जैसे हम अपने इस सफर में आगे बढ़ेंगे, वैसे वैसे पिछले स्टेशनों पर सीखे सिद्धांतों को।